RD Sharma solution देख रहे हैं, क्लास इलेवेंथ है, chapter 23 the straight lines, exercise है 23.17। अब इसमें जितने भी सवाल हैं, तीन सवाल हैं और उनका कॉन्सेप्ट एक ही है जो इस क्वेश्चन से ही सॉल्व हो जाएगा और समझ में भी आ जाएगा आपको। यहाँ पर आपको बताना है कि prove that the area of a parallelogram formed by the lines, lines है एक, ये दो, तीन, चार, इज, ये आपको बताना एरिया ये होगा, और deduce the condition for these lines to form a rhombus, a rhombus. तो ये बनता कैसे है इसको अगर मैं आपको बताऊं तो यहां पर पैरेललोग्राम हम बनाएंगे। इस, ये ध्यान रखिएगा मैं कौन सी लाइन बता रहा हूं। ये आपकी जो लाइन है ये हो गई आपकी L1, ये L2, ये L3 और ये L4। अब हम क्या करेंगे कि यहां से शुरू करते हैं, इस जगह से, या यहां से शुरू करें या यहां से। D1 है तो D1 और D2, D1 D2, तो ये आपका हो गया L2, ठीक। फिर यहां पर आपका हो गया L4, ये हो गई आपकी C1 वाली, तो ये हो गई L3 और ये हो गया आपका L1। अब इसको ऐसे क्यों किया है, क्योंकि L1 L2 parallel है आपस में और L3 L4 parallel है। इनकी इक्वेशन यहाँ पर दी है। हम क्या करते हैं इसमें कि जब एरिया निकालना चाहते हैं पैरेललोग्राम का तो उसके लिए हम परपेंडिकुलर ड्रॉप करेंगे। परपेंडिकुलर कैसे ड्रॉप करेंगे, ऐसे। ये परपेंडिकुलर ड्रॉप किया, इसको हम मानते हैं थीटा और ये परपेंडिकुलर जो है वो P1। अब इसमें भी परपेंडिकुलर ड्रॉप करना है तो इसको एक्सटेंड करना पड़ेगा। ये हो गया, तो ये आपका P1 हो गया, ये P2 हो गया, और ये एंगल भी फिर ये थीटा थीटा थीटा, ये भी एंगल थीटा हो गया, ये थीटा, ये थीटा और ये परपेंडिकुलर है तो ये 90 डिग्री हो गया, ये 90 डिग्री है और ये भी 90 डिग्री है। तो हम कैसे बनाएंगे इसको, पहले समझिए कि सबसे पहले साइन थीटा लेना चाहता हूं मैं। साइन थीटा क्या होता है, परपेंडिकुलर, अगर इसको मार्क भी कर दिया जाए, ए बी सी भी मार्क कर दिया जाए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये होगा ए डी और ये बी और ये हो गया सी, ये हो गया डी, इसको हम एल मान लेते हैं, और ये हो गया आपका एम।
तो पहले इस ट्रायंगल की बात करूंगा मैं, ए डी एल की बात कर रहा हूं। इसमें देखिए साइन थीटा क्या है, perpendicular upon hypotenuse, perpendicular P one है, हाइपोटेन्यूज ए डी हो गया। तो ए डी क्या मिला इससे, ए डी मिला आपका P one by sine theta, ये हो गया। इसी तरीके से अब यहां पर आइए, इस वाले ट्रायंगल की बात कर रहा हूँ, 90 डिग्री ये है, 90 डिग्री ये है, थीटा ये है, तो साइन थीटा क्या बनेगा, ये साइन थीटा क्या बनेगा यहाँ पे, परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेन्यूज। परपेंडिकुलर क्या है, P2, इस केस में P2 है, हाइपोटेन्यूज क्या है यहाँ पर, ये A B, hypotenuse A B हो जाएगा। ए बी क्या मिला इससे, P2 by sine theta. तो ये आपका ए डी और ए बी मिल गया। अब एरिया ऑफ द पैरेललोग्राम क्या होता है, एरिया, एरिया ऑफ द पैरेललोग्राम होता है बेस इंटू हाइट, बस इतना ही होता है। तो अगर इस ए बी सी डी का एरिया मैं निकालने चलूं तो ए वन, एक बार एरिया ए वन ले लेते हैं और ए वन ए टू एक ही बार, ए वन ए टू बराबर होगा, चलो ए ही मान लेते हैं। तो ये होगा A B base into perpendicular P one, ठीक। पी वन की जगह क्या रख दें, ये रख दें, या ए बी की जगह ये रख दें, ये वाला ए बी की जगह ये रख देते हैं P two by sine theta. तो P two by sine theta और यहाँ पी वन था ही, तो P one P two sine theta हो गया ये। इसी तरीके से एरिया और क्या बनेगा, B C into A M base upon hypotenuse, मतलब ये दोनों साइड में से कोई भी साइड लीजिए और उनके बीच में परपेंडिकुलर डिस्टेंस पर मल्टीप्लाई करिए तो एरिया हो जाता है आपके पैरेललोग्राम का। तो इसमें क्या होगा, ये जैसे इन दोनों को, को ले रहे हैं हम, तो हम बी सी ले लेते हैं या, या ए डी ले लीजिए, ए डी ले लीजिए, एक ही बात है, बी सी ए डी बराबर है तो ए डी ले लीजिए, और परपेंडिकुलर क्या हो गया पी टू। ए डी क्यों लिया, क्योंकि ए डी हमारे हमने यहाँ से निकाला था। ए डी की जगह रख देते हैं P one by sine theta, P two यहाँ है ही, तो दोनों एरिया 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 हो गए ना, दोनों एरिया इसी ट्रायंगल इसी फिगर के तो एरिया है, ठीक। तो एरिया इसमें आ गया पैरेललोग्राम का P one P two by sine theta, जहां पर पी वन पी टू जो है वो डिस्टेंस है पैरेलल साइड्स के बीच में। अब ए बी का स्लोप देखिए, इस ए बी का स्लोप क्या होगा, ए बी का स्लोप, ए बी का स्लोप यानी कि एम वन मान लेते हैं, ये स्लोप है ए बी का, ये कितना होगा स्लोप, इस लाइन को ए बी हमने माना है, ये कौन सी लाइन थी हमारी, एल वन, ये एल वन, ठीक। इसको बहुत ध्यान से देखिए एल, एल वन को, फिर मैं आपको दूसरा डायरेक्ट बताऊंगा। एल वन देखिए, A one X plus B one Y plus D one equal zero, तो B one y equals minus A one x minus D one और वाई हो जाएगा minus A one x by B one minus D one by B one. Y equals m x plus c, तो ये आपका स्लोप हो गया, तो minus A one by B one, तो स्लोप हो गया minus A one by B one किसका, ए बी का। एम टू स्लोप निकाल रहे हैं आप ए डी का, ए डी का स्लोप बिल्कुल उसी तरह निकालेंगे। ए डी आपके पास कौन सी है, एल फोर, इसका निकाल लेंगे ना, इसको y equals m x plus c form में रखेंगे, आपका आएगा minus A two by B two, यहाँ तक ठीक है। अब जो थीटा है वो क्या, क्या है, वो थीटा है एंगल किसके बीच में, ए बी, ए बी और ए डी के बीच में ही तो एंगल है, इन दोनों के बीच में ही तो थीटा एंगल है। तो इसका निकालने का तरीका क्या है, अगर आप टेन थीटा निकालना चाहें तो आप क्या करेंगे, टेन थीटा बराबर M one minus M two by one plus M one M two. M one की जगह रखिए आप minus A one by B one, M two की जगह रखेंगे आप माइनस और माइनस तो प्लस कर दिया मैंने A two by B two by one plus A one A two minus minus plus कर दिया मैंने बी वन बी टू, ये हो गया। इसको जरा सॉल्व करेंगे तो आपका टेन थीटा निकल के आएगा A two B one minus A one B two by A one A two plus B one B two. इसको जरा सॉल्व करेंगे तो ऐसे आ जाएगा, ठीक है। फिर इसके बाद यहाँ तक आ गया हम, तो अब टेन थीटा है तो साइन थीटा भी निकाल सकते हैं आप, है ना। साइन थीटा कैसे निकालते हैं ये आपको पता है या सीख चुके हैं। या तो आप सीधा टेन थीटा, आप एक ट्रायंगल बनाइए, आपका ये tan theta perpendicular by base हमारा ये है, परपेंडिकुलर ऊपर वाले को ले लीजिए, बेस इसको ले लीजिए, हाइपोटेन्यूज निकालिए। हाइपोटेन्यूज क्या होगा, इन दोनों का स्क्वायर, इसका स्क्वायर करिए, इसका स्क्वायर करिए, दोनों का जोड़िए और अंडर रूट निकाल लीजिए। तो मैं डायरेक्ट साइन थीटा लिख दे रहा हूँ, ये आएगा आपका A one A two A two B one minus A one B two by under root A one square plus B one square, यहाँ आएगा A two square plus B two square, ठीक है। अब हमको मिल गया ये साइन थीटा मिल गया। अब हम पी वन दोबारा जा सकते हैं। पी वन क्या है, पी वन, पी वन जो है वो डिस्टेंस है इनके बीच में, तो हम डायरेक्ट निकाल सकते हैं। हमको दो पैरेलल लाइन के बीच में डिस्टेंस भी तो पता है, तो कहीं छोटी जगह निकालता हूँ मैं, पी वन लिखते हैं। पी वन क्या होगा, इनके बीच में डिस्टेंस, इसका इसका कांस्टेंट पार्ट लेंगे, इसका कांस्टेंट पार्ट लेंगे, कांस्टेंट पार्ट क्या लेंगे, ए बी का और सी डी का। देखिए ए बी और सी डी यानी कि एल वन और एल टू ले लीजिए, L one L two, C और डी है तो माइनस कर रहा हूँ मैं इसका constant part, C one minus D one, और इसका इन दोनों का देखिए दोनों का ये एक जैसा है, तो हम करेंगे A one square plus B one square, ये हो गया पी वन। अब पी टू के लिए भी थोड़ी सी जगह निकाल लेता हूँ मैं, ताकि आपको सब दिखता रहे किया क्या है। पी टू क्या हुआ, पी टू इनके बीच में निकालेंगे तो आपका पी टू किसके बीच में है, L three L four, L three L four देख लीजिए, C two D D two दिख रहा है तो C two minus D two by under root A two square plus B two square, ये हो गया। चलिए पी वन आ गया, पी टू आ गया। अब एरिया ऑफ ट्रायंगल मैंने क्या बताया था आपको, P one P two by sine theta. तो आप क्या करेंगे, पी वन पी टू रखेंगे, पी वन की जगह ये, पी टू की जगह ये, और साइन थीटा थीटा की जगह ये रखेंगे ना, ठीक है। तो अब मैं बिल्कुल फाइनल सोल्यूशन बता रहा हूँ आपको, फाइनल सोल्यूशन दिखा रहा हूँ कि क्या आने वाला है। तो P one area of triangle जो था, पैरेललोग्राम था, P one P two by sine theta. अब ये सारी चीज़ें मैं निकाल चुका हूँ, पी वन भी निकाला, पी टू भी निकाला, उसको फाइनल लिख दिया जाए C one D one minus D one और C two minus D two by under root, इसमें अंडर रूट नहीं आएगा, मैं इसको इस तरीके से बता रहा हूं कि ये ऐसे आएगा, A one A two B one B two. अब ये क्यों लिखा है मैं आपको बताता हूँ। ये होगा C one minus D one C two minus D two divided by होगा A two B one, A two B one, A two B one पहले माइनस ए वन बी टू। अब ये पहले ए वन बी टू करिए या ये करिए, क्योंकि मैंने इसमें लगा दिया है मॉड तो फर्क नहीं पड़ेगा। ये है फाइनल। तो आप देखिए ये क्या है, C one minus D one, C two minus D two, A one B one, A two B two, A one B one B two पे लिख सकते हैं हम A one B two minus A two B one, या फिर ऐसे लिख सकते हैं क्योंकि मॉड है। तो एरिया क्या आ गया, बिल्कुल सेम चीज़ आ गई, तो एरिया निकल आया। अब यदि ये पैरेललोग्राम रोम्बस है तो अपोजिट साइड जो है पैरेलल तो होंगे, इक्वल भी होंगे। अपोजिट साइड पैरेलल तो होंगे, इक्वल भी होंगे। तो उसकी कंडीशन क्या होगी, उसकी कंडीशन क्या होगी कि अपोजिट साइड को आप इक्वल कर दीजिए, यानी जो ये वाला साइड था, ये साइड तो इक्वल थे ही, ये साइड इक्वल थे और ये भी इक्वल हो गया। इसका मतलब इनके बीच में जो डिस्ट जो डिस्टेंस होगा वो भी बराबर होगा, इनके बीच का डिस्टेंस, इनके बीच का डिस्टेंस बराबर होगा, इनके बीच का डिस्टेंस, इनके बीच का डिस्टेंस बराबर है। डिस्टेंस क्या था, मैंने आपको शुरुआत में बताया था, डिस्टेंस निकाला था हमने C one minus D one, rhombus के सारे साइड बराबर होते हैं, ध्यान रखिएगा, और डिस्टेंस जो हो पैरेलल लाइंस के बीच में बराबर होता था। C one minus D one by under root A one square plus B one square, ये मैंने निकाला था, बराबर कर दीजिए C two minus D two, mod में रखिएगा इसको, by A two square plus B two square, ठीक है जी। ये इसकी फाइनल कंडीशन।
अगला जो सवाल है वो ये कहता है कि prove that the area of a parallelogram formed by these lines is, area of parallelogram निकालना है। अब आपको बस इसको इक्वेट करना है किससे, बस दिमाग में बस ये रखिएगा कि ये जो ये दोनों एक अपोजिट साइड्स हैं पैरेललोग्राम की, ये दोनों अपोजिट साइड्स हैं पैरेललोग्राम की, और इसमें आपको केवल इस पे ध्यान देना है सी वन सी टू और सी वन डी वन और C two C C two D two पे। तो सी वन डी वन मतलब ए माइनस थ्री ए, वो यहाँ हो गया। अब C two minus D two यानी two A minus A minus minus two A minus A हो गया। या ये कहें कि ए, क्योंकि ये मॉड है तो फ़र्क नहीं पड़ेगा, चाहे A minus minus A minus और माइनस टू ए करें तो minus A plus two A होगा, या फिर minus two A minus और माइनस ए यानी कि minus two A plus A, एक ही बात है। तो ये यहाँ पर C one minus D one, C two minus D two कर लीजिए, और नीचे आएगा A one B two A two B one. मैंने आपको जैसे बताया कि ए वन बी टू क्या है, इसमें ए वन आपका A one, A one B one, A two B two, ये क्या बनेगा, ए वन हमने निकालना है A A two B one, A A one B two और ए टू बी वन। और मैंने आपको जैसे बताया था कि इसको आपको इक्वेट किससे करना है, ये वाली जो एक, दोनों इक्वेशन है ये है A one X B one Y और साथ में सी वन डी वन, और ये वाली इक्वेशन क्या हो गई A two X B two, A two X B two और साथ में ए टू जब रख लिखेंगे तो ये होगा सी टू डी टू। तो इसमें क्या हो गया ए वन बी वन, तो ए वन और बी वन अगर आप माने तो एक थ्री हो गया, बी वन हो गया माइनस फोर, और ए टू बी टू कर लीजिए आप, ए टू आपका आ गया फोर, बी टू हो गया आपका माइनस थ्री। तो निकालना क्या है, लगाना क्या है ए वन बी टू, तो A one B two three और थ्री माइनस थ्री और माइनस नाइन, माइनस नाइन, और माइनस आएगा तो माइनस माइनस प्लस कर देंगे, फोर और फोर सिक्सटीन, सिक्सटीन माइनस है तो प्लस हो जाएगा प्लस सिक्सटीन। इसको सॉल्व करेंगे तो two A square by seven आएगा, जो आपको प्रूव करना था। ये जो इक्वेशन, ये जो क्वेश्चन है, show that the diagonals of the parallelogram वो sides are this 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 this, चार साइड्स दिए हैं, include an angle pi by two. तो हमको इसमें क्या करना है पहले मैं आपको समझा देता हूँ। हम क्या करेंगे, ये चार लाइनें हैं, ये लाइन देखिए एल एक्स एम वाई, ये L X M Y, one और थ्री पैरेलल है, तो ये आपकी L X M Y, L X M Y, यहाँ एन है यहाँ एन डैश है, ये दोनों पैरेलल है। इसी तरीके से M X L Y, M X L Y, एक में एन है, एक में एन है, एक में एन डैश है, तो ये एन वाला हो गया, ये एन डैश हो गया, सब कुछ प्लस है, यहाँ सारा कुछ प्लस है।
हम क्या करने वाले हैं, हम इसका इंटरसेक्शन पॉइंट निकालेंगे, मतलब इसका इसका ये पॉइंट, फिर इसका इसका ये बी पॉइंट, फिर इसका इसका इंटरसेक्शन निकालेंगे सी पॉइंट, इसका इसका इंटरसेक्शन निकालेंगे डी पॉइंट। फिर हम क्या करेंगे, जब हमारे पास ये चारों पॉइंट आ जाएंगे तो इस लाइन की इक्वेशन निकालेंगे, लिखा इक्वेशन निकालने की जरूरत नहीं है, स्लोप निकालेंगे, इसका स्लोप निकालेंगे, इसका स्लोप निकालेंगे, दोनों के स्लोप को मल्टीप्लाई करेंगे, अगर माइनस वन आ जाता है तो ये दोनों लाइनें परपेंडिकुलर है, तो इसके बीच में एंगल 90 डिग्री है। कॉन्सेप्ट समझ गए आप? अब मैं आपको एक करके दिखाऊंगा, एक हम करेंगे और ऐसे ही आपको मैं एनकरेज करूंगा कि बाकी एक एक पॉइंट निकालूंगा, बाकी तीन पॉइंट आप निकालेंगे। तो चलिए एक पॉइंट निकालते हैं। हम क्या करेंगे, हमको सॉल्व करना है ये लाइन और ये लाइन, ये लाइन और ये लाइन। हम क्या करेंगे, ये पॉइंट निकाल रहे हैं। तो हमारे पास जो इक्वेशन है वो आपकी है L X plus M Y plus N equal zero. दूसरी इक्वेशन है हमारे पास M X plus L Y plus N dash बराबर ज़ीरो। कंफर्म कर लीजिए, मैं निकाल रहा हूँ ये line L X plus M Y plus N, ये वाली लाइन और ये वाली line M L X plus M Y plus N हो गया, लाइन है M X plus L Y plus N dash, इनका हम इसको हम सॉल्व करेंगे। तो देखिएगा हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे पूरे को, इस पूरे को हमको कुछ एलिमिनेट करना है इसमें, तो इस पूरे को मल्टीप्लाई कर दीजिए आप एम से और इस पूरे को मल्टीप्लाई कर दीजिए आप एल से। क्या बनेगा, ये बनेगा L M X plus M square Y plus N M बराबर ज़ीरो। यहाँ आएगा एल एम एक्स, सबको एल से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ, plus L square Y plus N dash L बराबर ज़ीरो। अब सब्ट्रैक्ट करेंगे, ये हट जाएगा, ये बनेगा M square minus L square Y और यहाँ बनेगा plus N M plus N dash L बराबर ज़ीरो। वाई क्या निकल के आएगा इसमें, और पहले इसको इधर कर लेते हैं ताकि हम ये नेगेटिव साइन ना ला पाएँ, तो इसको इधर कर देता हूँ मैं। तो ये बनेगा L square minus M square, मान लीजिए कि मैं इसको इधर ले गया हूँ, वाई बराबर N M plus N dash L, Y बनेगा N M plus N dash L by L square M square. ठीक है जी, ये बन गया, वाई आ गया। अब इसको किसी भी इक्वेशन में रख दीजिए, यहाँ पर या यहाँ पर, किसी भी इक्वेशन में रख दीजिए। या अगर आपको समस्या हो रही है, थोड़ी सी दिक्कत आ रही है, तो आप क्या करेंगे, मैं आपको दूसरा तरीका बताता हूँ। सीधा y यहाँ से निकाल सकते हैं आप। कैसे, अब ये क्या करिए, इसको L से मल्टीप्लाई करिए और इसको m से मल्टीप्लाई करिए, तो क्या इक्वेशन बनेगी, L square X plus M L Y plus N L बराबर जीरो, ये बनेगा M square X plus M L Y plus N dash M बराबर जीरो। अब सब्ट्रैक्ट करिए, सब्ट्रैक्ट से क्या होगा, ये दोनों चले जाएंगे इस बार, तो ये बनेगा L square minus M square X बराबर प्लस एन एल, ओ ये माइनस में है, ये माइनस था ना यहाँ पर, ये माइनस में है, ध्यान रहेगा माइनस में है क्योंकि यहाँ पर हम नेगेटिव किया है, यहाँ पर नेगेटिव करेंगे तो ये आएगा N L minus N dash M. ऐसे करते हैं आप इसको, इसको इधर उधर कर, इसको मैं मान लेता हूँ कि इधर ले गए हम, तो क्या बनेगा M square minus L square X बराबर N L minus N dash M, तो इससे एक्स निकल के आएगा N L minus N dash M by M square minus L square. Okay, अब L square minus M square किया, यहाँ M square minus L square थोड़ा ठीक नहीं लग रहा है ना, तो इसको ज़रा इधर कर दें, इसका माइनस लेके इसको इधर कर दें, N dash M minus N L by L square minus M square. ठीक, ये समझ गए आप, एक्स और वाई ऐसे निकालना है, ऐसे आपको सारों के लिए करना है। ये जो मैंने काम किया ये चारों के लिए करना है, एक निकाला मैंने, दूसरा, तीसरा, चौथा, ठीक। तो इसको करने चलूंगा तो बहुत टाइम लग जाएगा, इसलिए मैं आपको यहाँ पर जो मैं लेके आ गया हूँ वो भी दिखा देता हूँ। सी डी ई ए, ये सारे पॉइंट आप निकालने वाले हैं, ठीक, ये सारे पॉइंट आ गए। अब आप देखिए ये पॉइंट आ गए, तो अब हम स्लोप निकालेंगे इस ए सी का और डी बी का। तो स्लोप जो बनेगा आपका, हम एम वन मान लेते हैं ए सी का, ए सी का स्लोप। तो हम क्या करेंगे, ए सी का स्लोप निकालने के लिए हमें ए और सी के एंड पॉइंट चाहिए। ए और सी क्या हो गया, ये दोनों, तो Y two minus Y one by X two minus X one, ये आपका स्लोप आ गया, ये स्लोप हो गया। इसी तरीके से आप एम टू निकालेंगे। एम टू क्या निकालेंगे, ए बी डी का स्लोप, बी डी, बी डी के लिए आपको, आपको क्या करना है, ये दोनों लेना है। तो Y two minus Y one, X two minus X one, या इसको मान लीजिए Y two minus Y one, X two minus X one कर लेंगे, उससे आपका स्लोप निकलेगा एम टू का। यहाँ पर कर रखा है, सामने आपके सोल्यूशन है, ये आपका निकल के आएगा माइनस वन, माइनस वन आएगा, सब कैंसिल हो जाएगा, इसमें भी सब कैंसिल हो जाएगा, यहाँ वन आएगा, यहाँ माइनस वन आएगा। अब M one into M two करिए, M one into M two करिए, कितना आया, माइनस वन। जब हमने स्लोप को मल्टीप्लाई किया, क्योंकि यहाँ इसका आ ही रहा वन है, इसका आ ही रहा माइनस वन है, मल्टीप्लाई किया तो दोनों को मल्टीप्लाई करने के बाद हमारा आया माइनस वन, इसको माइनस मल्टीप्लाई करने के बाद माइनस वन आया, इसका मतलब ये दोनों जो है परपेंडिकुलर है। और यही बताना था कि जो डायगनल्स हैं वो 90 डिग्री पे हैं, क्योंकि हमने इन दोनों का स्लोप निकाल के मल्टीप्लाई किया तो माइनस वन आया, ऐसे प्रूव करना है। तो ये हुई एक्सरसाइज संख्या 23.17। बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी आप सभी की।